मैं राशि Jus Hindi के सोशल मीडिया पेज पर आपका स्वागत करती हूँ। आम आदमी पार्टी के लीडर ने अहम Press Conference की। इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं।
दिल्ली के शिक्षा क्रांति के जनक ManishSisodia जी को बेल दी है। वैसे सुप्रीम कोर्ट से बहुत सारे लोगों को जमानतें मिलती रही हैं, लेकिन पूरी दिल्ली और पूरा देश जो शिक्षा क्रांति के रूप में, एक उम्मीद के रूप में ManishSisodia जी को जानता है, पहचानता है और उनसे उम्मीद लगाए बैठा था, सत्रह महीने की दिल्ली और देश के लोगों की जो तपस्या थी, जो दुआ थी, जो आशीर्वाद था, आज वो फलित हुआ है, आज वो पूरा हुआ है। और इसने एक बात का संदेश साफ तौर पर दिया है, कोई भी तानाशाही कितनी भी ताकतवर हो सकती है, लेकिन उसकी तानाशाही अनंत काल तक नहीं चल सकती। तानाशाही की भी सीमा है। सत्रह महीने दिल्ली के उन बच्चों ने जिनके लिए एक नई उम्मीद, एक नया सपना गढ़ा ManishSisodia ने, उन परिवारों को, बच्चों को आईआईटी में, मेडिकल में सेलेक्ट करवा करके एक नई राह दिखाई। दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूलों के रिजल्ट प्राइवेट स्कूलों से ज्यादा ला करके यह साबित किया कि जब पूरा देश ये बात मान चुका था कि सरकारी शिक्षा में कोई परिवर्तन नहीं हो सकता और एक-एक दिन गिना जा रहा था कि किस दिन देश के सभी सरकारी स्कूलों में ताले लगेंगे और प्राइवेट स्कूलों में ही बच्चों का भविष्य सुरक्षित रह सकता है, उस मिथक को तोड़ा ManishSisodia ने। अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में सरकार ने जिस तरह से काम किया, केवल वादा नहीं किया, सपने को हकीकत में बदल करके एक देश को एक नई उम्मीद दी। उस उम्मीद को कुचलने के लिए षड्यंत्र करके, बिना तथ्य के, बिना सबूत के, जिस तरह से सत्रह महीने ManishSisodia जी को जेल में रखा गया, वो इस बात का सबूत है कि भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार, देश के माननीय प्रधानमंत्री इस देश के अंदर शिक्षा में बदलाव की उम्मीद की जो राह है उसे कुचलना चाहते थे। देर हो सकती है, अंधेर नहीं है दुनिया में। और इसीलिए आज हम सब लोग इस बात के लिए तहे दिल से धन्यवाद करना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट का। निश्चित रूप से इस बात का मलाल सबको है कि बिना एक तक, आज तक एक सबूत नहीं मिला। सत्रह महीने सीबीआई और ईडी ने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री को जेल में रखा और धिक्कार है ऐसी एजेंसी पर जिसको आज तक एक सबूत नहीं मिला चवन्नी का। सत्रह महीने उस व्यक्ति को आपने जेल में रखा, हमें न्याय मिला है, लेकिन इस बात का अफसोस है कि देर से मिला है। इस बात का अफसोस है कि जो बिल उनको एक साल पहले मिल जानी चाहिए थी, न्यायिक प्रक्रिया में डिले की वजह से आज सत्रह महीने बाद वो बेल मिली है। इस बात को लेकर के दिल्ली के लोगों को मलाल है, लेकिन देर आए खुशी लेकर के आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। मैं दिल्ली के लोगों को और देश के लोगों को बधाई देना चाहता हूं कि केवल उप मुख्यमंत्री नहीं, जल्द ही भारतीय जनता पार्टी का जो षड्यंत्र है, जिस तरह से ट्रायल कोर्ट में जमानत मिलने के बाद, सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिलने के बाद, ईडीआई, ईडी की जमानत मिलने के बाद, सीबीआई का जिस तरह से षड्यंत्र के फंदा डाला गया है, वो भी टूटेगा। जल्द ही अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री भी बाहर आएंगे, हमारे सत्येंद्र जैन भी बाहर आएंगे और निश्चित रूप से ये ManishSisodia जी की जमानत, उसके पहले संजय सिंह जी की जमानत और आगामी दिनों में जल्द ही सभी नेताओं की जमानत इस बात का प्रमाण है कि तानाशाही कितनी भी ताकतवर हो सकती है, लेकिन उसका अंत जरूर होगा। मैं संजय जी से चाहूंगा कि अपनी बात।
ManishSisodia जी की जमानत जोरदार तमाचा है तानाशाही के ऊपर, हिटलर शाही के ऊपर और मोदी सरकार के जुल्म के ऊपर। सत्रह महीने आपने एक ऐसे व्यक्ति को जेल में रखा जिसके खिलाफ एक सबूत नहीं था, एक रुपए की पैसे की बरामदगी नहीं हुई, कोई जमीन जायदाद का कागज नहीं मिला, गांव खोद डाला, बैंक खोद डाला, घर खोद डाला, कहीं कुछ नहीं मिला। लेकिन ईडी वाले, सीबीआई वाले तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, सत्रह महीने आपने सिर्फ और सिर्फ एक प्रयास किया, ManishSisodia कैसे जेल में रहे। आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय का फैसला न्याय व्यवस्था की जीत है, लोकतंत्र की जीत है और दिल्ली और देश के लोगों की भावनाओं की जीत है।
पूरा देश ये मानता है कि शिक्षा के क्षेत्र में अद्भुत और अनुकरणीय काम ManishSisodia ने किया और आपने ऐसे व्यक्ति को पकड़ के जेल में डाल दिया। पूरा देश ये मानता है कि अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में दिल्ली के अंदर शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, माताओं बहनों के लिए बस की यात्रा, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा, अनुकरणीय काम करके दिखाया केजरीवाल जी की सरकार ने। आपने केजरीवाल को पकड़ के जेल में डाल दिया। मोहल्ला क्लिनिक का मॉडल जो पूरे दुनिया में प्रचारित हुआ, आपने सत्येंद्र जैन को पकड़ के जेल में डाल दिया। मैं संसद में इस सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाता था, मुझे पकड़ के छह महीने जेल में रखा। तो मकसद जाँच करना नहीं है, मकसद है विपक्ष के लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालना। मैं प्रधानमंत्री जी से पूछना चाहता हूँ, ManishSisodia की जिंदगी के जो सत्रह महीने बर्बाद हुए, उसका हिसाब कौन देगा? ManishSisodia की पत्नी, उनके बच्चे, उनके परिवार ने जो मानसिक प्रताड़ना झेली, उसका जवाब कौन देगा? दिल्ली के लाखों बच्चे जो एक ऐसे अच्छे शिक्षा मंत्री की प्रयासों से वंचित रह गए, उसका हिसाब कौन देगा? अपनी दुर्भावना और द्वेष की राजनीति के कारण आपने सत्रह महीने से ManishSisodia को जेल में रखा था, उनको सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिली है। अरविंद केजरीवाल के मामले में तो कई गुना आप आगे चले गए। ईडी कोर्ट ने जमानत दे दी बगैर ऑर्डर की कॉपी के। न्यायपालिका के इतिहास में पहली बार रिहाई पे आपकी ईडी ने जाकर रोक लगवा दी और जबरदस्ती नया मामला सीबीआई का बना के केजरीवाल जी को आपने जेल में रखा है। अब भी जरा सी भी शर्म है, जरा सी भी शर्म है प्रधानमंत्री जी, तो आगे बढ़िए और इस राजनीति को खत्म कीजिए। जो हमारे नेताओं को आपने जबरन जेल में रखा है, अपनी एजेंसीज को कहिए फालतू का न्यायालय में विरोध करना बंद करें। आपके पास कोई सबूत ही नहीं है। ना एक रुपए केजरीवाल जी के यहाँ से मिला, ना सत्येंद्र जैन जी के यहाँ से मिला, ना ManishSisodia जी के यहाँ से मिला। मैं अपने केस के बारे में बोल नहीं सकता, कोर्ट ने रोका है। क्या कर रही है आपकी जाँच एजेंसियाँ? और जहाँ पैसा निकला उस पर कोई कार्रवाई नहीं करते। साठ करोड़ रुपए की रिश्वत, मैं फिर दोहरा रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी ने शराब घोटाले किए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने साठ करोड़ रुपए की रिश्वत शरद चंद्र रेड्डी से ली है। उनके नेताओं से कोई पूछताछ हुई? इलेक्टोरल बॉन्ड का सीधा पैसा पकड़ा गया बीजेपी के पास, उसके बाद उसकी रिहाई हुई है।
तो भारतीय जनता पार्टी इस देश की सबसे भ्रष्ट, बेईमान, इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए रिश्वत खाने वाली घोषित पार्टी है। आम आदमी पार्टी ने हमेशा ईमानदारी और सच्चाई के रास्ते पर चलने का काम किया है। अरविंद केजरीवाल, Manish Sisodia, सत्येंद्र जैन, जिनको भी जेल में रखा गया, सिर्फ और सिर्फ दुर्भावना और बदले की राजनीति के कारण। भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है जो घृणा, नफरत, द्वेष, झगड़े, लड़ाई, दंगे, फसाद, इसमें यकीन रखती है। उसको किसी का विकास नहीं करना है, उसको देश को आगे लेके नहीं जाना है। मैं फिर दोहरा रहा हूं, Manish Sisodia के इस जमानत से पूरे देश के लोगों में, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह है और आने वाले चुनाव में भी इसका बहुत बड़ा फायदा आम आदमी पार्टी को मिलेगा। जल्दी हमारे नेता और पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल जी बाहर आएंगे, सत्येंद्र जैन जी भी बाहर आएंगे। ये राजनीति नफरत वाली थोड़े दिन तो चल सकती है, लेकिन इसको इस देश के लोग, दिल्ली के लोग पराजित करेंगे। सौरभ भाई।
नमस्कार साथियों, आज देश की सबसे बड़ी अदालत की डबल बेंच ने, जिसमें जस्टिस गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन थे, उन्होंने एक लैंडमार्क फैसला दिया और ये फैसला ना सिर्फ Manish Sisodia जी के लिए बल्कि तमाम उन पॉलिटिकल प्रिजनर्स के लिए मील का पत्थर साबित होगा जो बिना किसी सबूत, गवाह, PMLA, prevention of money laundering act के काले कानून के तहत जेल के अंदर सड़ रहे हैं। कोर्ट ने कुछ बड़ी बातें अपने फैसले में कही हैं जो मुझे लगता है पूरे देश के लिए, खासतौर पे वो जो टीवी बहस के अंदर चलता है, उसके लिए एक रोशनी देने का काम करेगी। नंबर एक, कोर्ट ने कहा bail is a right, jail is a exception. ये सिद्धांत है देश की कानून व्यवस्था का कि आप किसी को बेल दें वो उसका हक है और आप उसको जेल में रखें वो एक अपवाद है, एक्सेप्शन है। और यहां पे ये मामला इसलिए साबित होता है, बिना किसी कानून के, बिना किसी सबूत के, बिना किसी गवाह के सत्रह महीने तक Manish Sisodia जी जेल में हैं। कानून ये कहता है कि आप मुकदमा कीजिए, सबूत रखिए, गवाह रखिए, दोषी साबित कीजिए, कन्विक्शन हो, सेंटेंस कराइए। पांच साल का नहीं, आप दस साल की सेंटेंसिंग कराइए, आप जेल में रखिए, आपका स्वागत है। मगर जहां पे आपने ट्रायल ही नहीं शुरू की, साबित कुछ नहीं हुआ, वहाँ पे आप किसी को सत्रह महीने कैसे जेल में रख सकते हैं? कोर्ट ने कहा कि आज देश में स्नेक्स एंड लेडर, सांप सीढ़ी का खेल चल रहा है। आदमी लोअर कोर्ट में जाता है, जमानत के लिए इंतजार करता है, मैटर रिजर्व हो जाता है, इंतजार करता है, डिसमिस। फिर हाई कोर्ट में जाते हैं, सुनवाई होती है, रिजर्व होता है, इंतजार होता है, डिसमिस। फिर आप सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, फिर वापस। ये सांप सीढ़ी का खेल आज केंद्र सरकार ने देश में चलाया हुआ है। इस मामले में सितंबर में केंद्र सरकार और उसकी ईडी ने अंडरटेकिंग दी कि छह से आठ महीने के अंदर पूरी ट्रायल को कंप्लीट कर लिया जाएगा। आज हम अगस्त में बैठे हैं, लगभग एक साल हो गया, ट्रायल शुरू भी नहीं हुआ है। ये बात कोर्ट ने कही। जब ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ है, ऐसे मामले में जिसमें हजारों, अस्सी हजार से ज्यादा दस्तावेज हैं, दो सौ ढाई सौ लोगों से ज्यादा गवाह हैं, चार सौ अड़सठ गवाह हैं, ऐसे में ट्रायल को तो दस साल लगेंगे।
चार सौ अड़सठ।
तो क्या दस साल आप किसी को बिना कुछ साबित करे जेल में रख सकते हैं? ये तो हो ही नहीं सकता। कोर्ट ने एक और महत्वपूर्ण बात की लोअर जुडिशरी के बारे में, ट्रायल कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स के बारे में, कि जब सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे कह दिया कि छह से आठ महीने के अंदर ट्रायल खत्म ना हो तो इनकी जो जमानत है उसको कंसिडर किया जाए, उसके बावजूद लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट जो है जमानत देने में हिचकिचा रहे हैं, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर हर बेल की एप्लीकेशन जाके लंबित हो रही है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामले जो है पेंडिंग जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो है इसका दबाव बन रहा है, जो कि गलत है। एक और बात सुप्रीम कोर्ट ने कही, जब सुप्रीम कोर्ट उठ रहा था तो अभिषेक मनु सिंघवी जी ने मुस्कुरा के कहा, थैंक यू माय लॉर्ड. छह तारीख को मामला रिजर्व हुआ, नौ तारीख को आपने सुना दिया, स्पीडी फैसला आया। और जस्टिस गवई ने मुस्कुरा के कहा, it is a matter of someone's personal liberty, every day counts. कितनी बड़ी बात देश के सबसे बड़ी अदालत ने कही कि जहाँ बेल का मामला है, एक एक दिन एक बेगुनाह जिसके ऊपर गुनाह साबित नहीं हुआ वो जेल में है, उसकी पर्सनल लिबर्टी है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 29, 21 के अंदर अंकित है पर्सनल लिबर्टी, जिसकी वजह से bail is a matter of right. क्या ये बात हमारे हाई कोर्ट नहीं समझते, हमारे ट्रायल कोर्ट नहीं समझते, जहाँ पे मैटर्स को खास तौर पे बेल के मैटर्स को रिजर्व करके हफ्तों तक जो है कोर्ट उसके ऊपर बैठ जाती है, महीनों तक बैठ जाती है बेल के मामले में।
महीनों।
ये एक बहुत बड़ी टिप्पणी है हमारे जुडिशियल सिस्टम पे, खास तौर पे हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट के मामलों में, कि इसके अंदर कोर्ट्स हिचकिचा रहे हैं, बेल नहीं दे रहे हैं, सब फैसले सुप्रीम कोर्ट के पास जाके लंबित हो रहे हैं और अंततः सुप्रीम कोर्ट को बेल देनी पड़ रही है। एक और विषय जो बहुत जरूरी है वो ये है, केंद्र सरकार ने आखिरी में भी ये कोशिश की कि Manish Sisodia जी जब रिहा हो रहे हैं तो उनके ऊपर कुछ बेल की कंडीशंस लगा दी जाएं, जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी के ऊपर लगाई गई थी, मगर कोर्ट ने ये बात बिल्कुल साफ की और ये बहुत बहुत जाहिर सी बात है, एक आदमी अगर कोई भी काम करता था, कोई बिजनेस करता था, कोई नौकरी करता था, अगर आप उसको बेल पे बाहर जोड़ रहे हैं तो क्या फिर वो नौकरी बंद कर देगा, वो अपना काम बंद कर देगा, वो घर में बैठ जाएगा? ऐसा कैसे कर सकते हो आप? कोर्ट ने कहा कि जो वो कर रहे थे उसके ऊपर, उनके ऊपर कोई बंदिश नहीं है, कोई कंडीशन नहीं है, सिर्फ सोमवार को और बृहस्पतिवार को उनको थाने में जाके हाजिरी लगा के बताना है कि मैं उपलब्ध हूं। ऐसे लोग, चाहे वो संजय सिंह हो, चाहे वो Manish Sisodia हो, इनको ट्रायल के चलते जेल में रखना सीधा सीधा अन्याय है। क्यों? जेल में रखने का सिर्फ एक कारण है कि आप कहीं ट्रायल से भाग ना जाएं। मगर मनीष जी जैसे लोग, संजय सिंह जी जैसे लोग, जिनकी रूट्स है सोसाइटी में, जो चुने हुए विधायक हैं, मंत्री हैं, सांसद हैं, वो कैसे ट्रायल से भाग जाएंगे? तो कोई मतलब नहीं बनता कि उनको समय से ज्यादा आप जेल में रखें। और जहां तक सबूतों के साथ टेम्परिंग की बात है, उस पर भी कोर्ट ने साफ किया, जितने भी सबूत ईडी ने रखे हैं, जिनको वो सबूत कह रहे हैं, वो सब डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, अदालत की कस्टडी में है, उसकी टेम्परिंग का कोई सवाल नहीं उठता। लिहाजा सारी की सारी केंद्र सरकार की ऑब्जेक्शन को दरकिनार करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उनको जमानत दी है।
राष्ट्रीय सचिव पंकज गुप्ता जी।
सभी बातें हो चुकी, लेकिन आज ये सचमुच पूरे देश के लिए, पूरी दिल्ली की जनता के लिए, पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं के लिए एक बहुत बड़ी उम्मीद जगी है। ये विश्वास जगा है कि जिन सपनों के साथ अरविंद जी ने इस पार्टी का गठन किया था, जिन सपनों को पूरा करने के लिए इस देश की जनता उनकी तरफ आस लगाए बैठी है, उनमें देर हो सकती है, लेकिन वो सपने जरूर पूरे होंगे। देश के हर बच्चे के लिए अच्छी शिक्षा का सपना, हर वृद्ध माता-पिता के लिए अच्छी दवाई, अच्छी स्वास्थ्य सेवा का सपना, साफ पानी का सपना, बिजली का सपना, महिलाओं की सुरक्षा का सपना, ये सारे सपने जो दिल्ली की जनता ने देखे थे और पिछले कुछ महीनों में, या मैं कहूं जैसा सबने कहा सत्रह महीनों से जो व्यथा चल रही थी, जो दुविधा चल रही थी, जो लोगों के मस्तिष्क में परेशानियां थी, मेरा मानना है कि आज के माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से उनसे थोड़ा संशय दूर होगा, लोगों में उम्मीदें बढ़ेंगी और पूरे देशवासियों से, पूरे दिल्ली की जनता से हमारा यही कहना है कि हिम्मत नहीं हारिएगा, विश्वास रखिएगा, आपका सपना जरूर पूरा होगा। जय हिंद।
आदिल भाई,
संजय जी अब
बस।
सभी बातें हमारे सारे वरिष्ठ नेताओं ने कह दी हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में बैठकर लिखी गई एक साजिश आज सबके सामने आ चुकी है। ये एक तथाकथित शराब घोटाला जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में बैठकर लिखा गया था, आज उसका सच जनता के सामने है। मैं पूरी दिल्ली की तरफ से, पूरे देश की जनता की तरफ से माननीय सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करना चाहता हूँ। आज हम सारे लोग अपने नेता Manish Sisodia जी के स्वागत की तैयारी कर रहे हैं। पूरी दिल्ली और पूरा देश उनके स्वागत की तैयारी कर रहा है और बहुत ही जल्द हमारे नेता और दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी और सत्येंद्र जैन जी भी जेल की सलाखों से बाहर होंगे। एक बार पुनः आप सबको बहुत बहुत बधाई।
संजय जी जिस क्योंकि कोर्ट ने कोई कंडीशन ऐसी लगाई नहीं आपके मुताबिक तो जिस रूप में Manish Sisodia गए थे उनकी गिरफ्तारी हुई थी तो वापस आके क्या दिल्ली सरकार में वही जिम्मेदारियाँ उनको दी जाएँगी?
देखिए, पहले जेल से बाहर आएँगे, आगे कैसे क्या करना है वो निर्णय जब होगा तो आपको जानकारी देंगे। अभी तो हम सब के लिए ये बहुत खुशी का क्षण है, उनके परिवार के लिए, एक एक पार्टी के कार्यकर्ता के लिए। तो हम जेल से वो रिहा हो, उनके स्वागत की तैयारी में है।
लेकिन संजय जी, लगातार बीजेपी के नेताओं के बयान आ रहे हैं, कह रहे हैं कि आप इसका ढिंढोरा क्यों पीट रहे हैं, कोई जमानत है। रवनीत बिट्टू ने तो इतना कुछ कह दिया कि कातिलों को, रेपिस्टों को भी जमानत मिलती है।
देखिए, ऐसा है कि भाजपाइयों की हालत वही है कि चित भी मेरी पट भी मेरी।
सिक्का मोदी जी।
अगर सिक्का मोदी जी, तो अगर जमानत नहीं मिल रही थी तो चीख चीख के चिल्लाते थे, मिली संजय सिंह को जमानत, मिली सिसोदिया को जमानत, मिली केजरीवाल को जमानत। आप लोग ही अपने चैनल पे दिखाते थे। जमानत मिल गई तो कहते हैं सिर्फ जमानत ही तो मिली है, कल को बरी हो जाएँगे तो कहेंगे कि सिर्फ बरी ही तो हो गए, सत्रह महीने मात्र रहना ही तो पड़ा। जब मोदी जी जैसे तानाशाह हैं तो रहना पड़ेगा, मुकदमे लिखवाने पड़ेंगे, अगर अमित शाह है तो लाठियाँ खानी पड़ेंगी। तो भाजपा ये कहना चाहते हैं, देश के सर्वोच्च न्यायालय ने सत्रह महीने के बाद तमाम तथ्यों को देखने के बाद एक जमानत दी है, और आपको मालूम है कि पीएमएलए के मामले में जमानत मिलने का मतलब होता है जज को संतुष्ट होना पड़ता है सारे सबूतों और तथ्यों पर कि इस पे केस नहीं बनता। तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि अगर जमानत मिल जाए तो कहते हैं सिर्फ जमानत ही मिली है, कल को बरी हो जाएँगे, कहेंगे सिर्फ बरी ही तो हुए हैं, काट लिया सत्रह महीने तो क्या फर्क पड़ता है। तो भाजपाइयों के लिए मैंने सुबह भी बोला था, मैं फिर कह रहा हूँ, एक गर्दन काटो योजना इनको बनानी चाहिए और कुछ गैंग तैयार करें। राजनीतिक पार्टी तो है नहीं, गुंडों का गैंग है, तो इन गुंडों के गैंग को इनको एक दल, अपने दल के अंदर एक समूह तैयार करना चाहिए जो विपक्ष के नेताओं को पकड़ पकड़ के कहीं मारे, कहीं पीटे, कहीं उनकी हत्या करे, कहीं उनका गर्दन काटे, उससे शायद इनको संतुष्टि मिलेगी। अभी भी बेशर्मी देखिए आप, बेल मिल गई तो सिर्फ बेल ही तो मिली है, मजाक बना रखा है। एक आदमी को आपने सत्रह महीने जेल में रख दिया, बेल मिल रही तो कह रहे हैं सिर्फ बेल ही तो मिली है। जितने चोर और बेईमान पूरे देश के हैं, जिनकी अंतर्राष्ट्रीय ख्याति है भ्रष्टाचार में, सब आज मोदी जी के साथ खड़े हैं, सब के सब, एक एक करके, महाराष्ट्र से लेके और आसाम तक। कल अभी मैंने खोला पार्लियामेंट के अंदर इनकी असलियत, तिरालीस कंपनियों का साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए इन लोगों ने माफ किया है। तीन लाख दो हजार करोड़ रुपए के रिश्वत लेके, इलेक्टोरल बॉन्ड ले, तीन हजारों करोड़ के रिश्वत लेके तीन लाख दो हजार करोड़ के ठेके दिए अलग अलग कंपनियों के। ये बीजेपी के लोग बात करेंगे। इस धरती की, मैं फिर दोहरा रहा हूँ, इस धरती की सबसे बेईमान, भ्रष्ट, नफरत, द्वेष और झगड़ा लड़ाने वाली पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी।